Hello students, today we are going to start chapter name is the time is right and सबसे फर्स्ट टॉपिक जो हम लोग इसके अंदर पढ़ेंगे बेसिक थिंग्स ऑफ क्लॉक। तो सबसे पहले हम लोग क्लॉक के बारे में यहाँ पे जानेंगे, तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए, कोई भी, अ, जो भी क्लॉक होती है, एनालॉग क्लॉक जो हमारा होता है, राइट ना, उसके अंदर हम लोग क्या देखते हैं, इस तरह का एक डायल होता है, ठीक है, और उसमें 12 जो है सबसे टॉप पे होता है, राइट, इसके ठीक ऑपोजिट नीचे 6 होता है, फिर राइट हैंड में एक पॉइंट थ्री होता है और 3 के जस्ट ऑपोजिट पॉइंट नाइन होता है। जब भी आप घड़ी में देखते होंगे तो इस तरह का कुछ दिखता है, राइट। इसके बाद देखिए मैंने क्या किया, पॉइंट सिक्स और 12 को एक सीधी लाइन से मिला दिया, ठीक है। इसके बाद पॉइंट नाइन और 3 को भी एक सीधी लाइन से मिला दिया। तो अब देखिए ये जो दो लाइन सेगमेंट है, 6 से 12 को मिलाने वाली और 3 से 9 को मिलाने वाली, ये दोनों ही लाइन सेगमेंट एक दूसरे को 90 डिग्री पे इंटरसेक्ट करती हैं, ठीक है। और जिस पॉइंट पे ये इंटरसेक्ट करती हैं इनको हम लोग सेंटर ऑफ क्लॉक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सेंटर ऑफ क्लॉक, ठीक है। इस पॉइंट को सेंटर ऑफ क्लॉक बोलते हैं। अब देखिए ये जो पूरा सर्कुलर रीजन है, अ, इस, अ, क्लॉक का, इस पूरे रीजन को ये जो दो, दो लाइन सेगमेंट हैं हमने जो ड्रॉ किया है, ये चार इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, ठीक है। First, second, third and fourth, ये चार पार्ट्स में डिवाइड करते हैं और चारों ही पार्ट में 90-90 डिग्री का एंगल बनता है। अब देखिए नेक्स्ट देखते हैं, ये जो चार पार्ट्स में हमने डिवाइड किया है, इसका जो प्रत्येक पार्ट है उसको हम लोग फर्दर थ्री इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। चलिए देखिए यहाँ पे मैंने अगेन थ्री इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, 12 से 1, 1 से 2 एंड 2 से 3 का, ठीक है। सबसे पहले तो पूरे और जो क्लॉक है, क्लॉक का जो रीजन है, इसको चार पार्ट में डिवाइड किया गया। इसके बाद जो इसमें से एक पार्ट है उसमें से प्रत्येक पार्ट को थ्री इक्वल पार्ट्स में हमने डिवाइड किया। ये पार्ट भी थ्री पार्ट्स में डिवाइड होगा, ये भी और ये भी, ठीक है। इसके बाद अगेन इसमें जिससे जो ये थ्री पार्ट्स बने हैं इनको हम लोग फर्दर जो है फाइव इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। देखिए क्या करते हैं हम लोग, फाइव इक्वल पार्ट्स में। जैसे दो और तीन के बीच में यदि मैं बात करूं तो one two three four and ये फाइव, पांच पार्ट्स में ये अगेन डिवाइड हो गया। अब देखिए हम लोग थोड़ा सा एंगल देखेंगे कि कितने कितने डिग्री का यहाँ पे बन रहा है। तो देखिए सबसे फर्स्ट पार्ट में यदि हम बात करें तो किसी भी पॉइंट के चारों तरफ जो एंगल फॉर्म होता है, राइट, चारों तरफ जो एंगल फॉर्म होता है कितने डिग्री का, 360 डिग्री का, और हमने इसको चार पार्ट्स में डिवाइड किया है तो ये क्या हो जाएगा, 360 डिग्री डिवाइड बाई फोर, यानी कि 90 डिग्री का एंगल फॉर्म होगा। ओके, यानी कि हर पार्ट में हमारा 90 90 डिग्री का एंगल फॉर्म होगा। इसके बाद देखिए जो 90 डिग्री का एक पार्ट था इसको हमने थ्री इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया, राइट। सो यहाँ पे 90 डिग्री का जो एक पार्ट था उसको हमने थ्री इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया, तो ईच पार्ट कितने डिग्री का होगा, यानी कि यहाँ पे तो 90 डिग्री का था और इसको जब थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया हमने तो ईच पार्ट कितने डिग्री का बन गया, 30 डिग्री का। ठीक है, ईच पार्ट 30 डिग्री का बन गया। अब देखिए अगेन ये जो टू से थ्री के बीच का जो ये एक पार्ट है इसको मैंने फर्दर फाइव इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। देखिए यहाँ से ये जो डॉट्स मैंने बनाए हैं इनको जब आप इस सेंटर से मिलाओगे तो ये फाइव पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगा। अब देखिए थर्टी डिग्री तो यहाँ था, अब ये जो इक्वल पांच पार्ट यहाँ पे बने हैं ये कितने डिग्री के हो जाएंगे, तो देखिए थर्टी डिग्री को अगेन आप फाइव पार्ट्स में डिवाइड करोगे तो ईच पार्ट सिक्स डिग्री का आएगा। इसमें से मैं एक को बाहर निकाल के आपको दिखाता हूँ, ये जो एंगल बनेगा कितने डिग्री का बनेगा, सिक्स डिग्री का। ठीक है, कितने का, सिक्स डिग्री। तो यहाँ पे रहा ये जो क्लॉक का जो सर्कुलर रीजन था उसको हमने कैसे डिवाइड किया हुआ है। तो आप ऐसे किसी भी क्लॉक में देखते हैं तो यहाँ से ट्वेल्व के बाद वन टू थ्री फोर ऐसे सारे नंबर्स लिखे होते हैं अप टू ट्वेल्व तक, राइट। और ये पॉइंट्स के बाद ट्वेल्व के बाद वन टू और इनके बीच में भी फाइव छोटे छोटे पॉइंट्स आपको दिखते हैं, राइट। तो हमने क्या देखा, ये जो पूरा कंप्लीट एक पार्ट है जब फोर पार्ट्स में डिवाइड किया तो ये 90 डिग्री, इसको जब हमने थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया तो ये एक पार्ट दो कंसेक्यूटिव नंबर के बीच का जो रीजन है ये 30 डिग्री का होता है। और जो दो कंसेक्यूटिव रीजन को जब हमने फाइव इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया तो ये जो छोटा पार्ट है दो छोटे डॉट्स के बीच का एरिया वो जो रीजन है वो कितने डिग्री का एंगल फॉर्म करता है, 6 डिग्री का। ओके, सो यहाँ पे ये, अ, जो क्लॉक होता है उसका कंप्लीट डिवीजन हम लोग यहाँ तक समझ गए, आई होप कि समझ आया होगा। अब हम लोग देखेंगे कि कोई भी हैंड, क्लॉक का जो हैंड होता है, क्लॉक के हैंड का क्या मतलब है, उसमें तीन तरह के हैंड होते हैं ना, एक hour hand, minute hand and second hand, ठीक है। तो कोई भी हैंड आप यदि लेते हैं, आप ध्यान समझेंगे, कोई भी हैंड है यदि यहाँ 12 को पॉइंट कर रहा है, ठीक है, तो वो दोबारा से ऐसे रोटेट करते हुए और फिर से 12 को यदि पॉइंट करेगा तो उसका क्या हो जाएगा, एक कंप्लीट रोटेशन कहलाता है। क्या बोलेंगे हम लोग उसको, एक कंप्लीट रोटेशन। तो आइए मैं इसको सबसे पहले मिटाता हूं, इसके बाद हम लोग रोटेशन के बारे में बात करेंगे। सपोज कीजिए यहाँ पे हमारे पास ये मिनट हैंड, ठीक है, ये यहाँ से रोटेट करना स्टार्ट की और एक कंप्लीट रोटेशन इसने लगाया, ठीक है। तो ये कितना टाइम कवर करेगी इसको हम लोग देखते हैं। तो देखिए सबसे पहले देखिए hour hand completes one rotation, one rotation in, देखिए आवर हैंड यदि यहाँ से एक बार कंप्लीट यहाँ से यहाँ तक कवर किया एक रोटेशन, तो कितने टाइम में, 12 आवर्स में, ठीक है। इन द सेम वे हम मिनट हैंड की यदि बात करें, minute hand completes one rotation in 1 hour, H R represents hour, okay. देखिए मिनट हैंड जो है यदि यहाँ पे है और वो एक कंप्लीट अपना रोटेट करके 12 को पॉइंट कर रही थी पहले और फिर से 12 को ही पॉइंट कर रही है, तो कितने, कितना टाइम उसको लगेगा वन रोटेशन में, 1 आवर। इसके बाद सेकेंड हैंड जो है ये completes, completes one rotation, one rotation in 1 minute, okay. जो मिनट हैंड होती है वो जब यहाँ से रोटेट करना स्टार्ट करे और फिर से अपने पोजीशन पे आ जाए तो कितने टाइम में रोटेट करती है, वन रोटेशन कंप्लीट करती है 1 मिनट में। तो ये हो गया कि आवर हैंड कितने टाइम में रोटेट करता है, ठीक है, वन रोटेशन कंप्लीट करता है। मिनट हैंड वन रोटेशन कंप्लीट करने में कितना टाइम लेता है, 1 hour. Second hand one rotation complete करने में कितना टाइम लेता है, तो 1 मिनट। चलिए अब हम लोग क्लॉक के बारे में बात करेंगे, तो आइए देखते हैं।
There are three hands of clock, right. पहले हैंड की यदि हम बात करेंगे तो आवर हैंड, दूसरा मिनट हैंड एंड तीसरा सेकंड हैंड। ठीक है, हम सभी लोग जानते हैं किसी भी, अ, क्लॉक के अंदर तीन हैंड्स होते हैं, hour hand, minute hand and second hand. इसके बाद देखिए अब हम लोग देखेंगे मेनली जो हमसे, हम लोगों से क्वेश्चन पूछा जाता है वो आवर हैंड और मिनट हैंड से रिलेटेड मैक्सिमम क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो हम लोग देखते हैं कि आवर हैंड के द्वारा वन मिनट में कितने डिग्री का एंगल फॉर्म होगा सेंटर पे। तो ये कुछ हमारे लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जिनको कि हम लोग नोट करेंगे। फर्स्ट पॉइंट है in one minute, in one minute hour hand moves one by two degree. ठीक है, आवर हैंड यदि एक मिनट में आवर हैंड का मूवमेंट कितना होगा, वन बाई टू डिग्री का। ठीक है, इसके बाद in one minute, in one minute minute hand moves six degree. Okay, minute hand moves six degree. तो ये हमारे यहाँ पे दो पॉइंट हो गए कि वन मिनट में यदि हम बात करते हैं तो आवर हैंड जो मूव करेगा वो कितने डिग्री, तो वन बाई टू डिग्री यानी हाफ डिग्री, और मिनट हैंड के द्वारा कितने डिग्री का मूवमेंट होगा, सिक्स डिग्री का। ठीक है, इसके बाद हम लोग बात करेंगे इन वन आवर, वन मिनट में तो बोल दिए, अ, देख लिया हमने, in one hour, in one minute, in one hour, in one hour hour hand moves, देखिए वन आवर हैंड के द्वारा वन मिनट में कितने डिग्री का मूवमेंट होगा, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये ट्वेल्व, ये सिक्स, थ्री, नाइन, ये सेंटर है, यहाँ वन, यहाँ टू। देखिए आवर हैंड जो है सपोज कीजिए अभी वन पे है, वन को पॉइंट कर रहा है, और वन से जब ये टू को पॉइंट करने लगेगा तो वन आवर कंप्लीट हो जाएगा। और मैंने, हम लोगों ने अभी देखा है कि वन से टू यानी कि दो एडजेसेंट नंबर के बीच में कितने डिग्री का एंगल फॉर्म होता है, तो थर्टी डिग्री, यानी कि वन आवर कंप्लीट होने के लिए आवर हैंड को एक एडजेसेंट एक नंबर से दूसरे एडजेसेंट नंबर तक मूव करना होता है। तो यहाँ पे कितने डिग्री का एंगल फॉर्म होगा, थर्टी डिग्री। ठीक है, इसके बाद in one hour minute hand के बारे में हम लोग बात करेंगे। Minute hand, minute hand moves. देखिए मिनट हैंड की अब हम बात करेंगे, ध्यान से समझना आप। आवर हैंड तो केवल और केवल वन पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक मूव करता है, लेकिन जो मिनट हैंड है वो ट्वेल्व से स्टार्ट होता है और फिर रोटेट करके अगेन जब ट्वेल्व पे आ जाता है तब वो वन आवर कंप्लीट करता है, साठ मिनट, सिक्सटी मिनट कवर करता है, यानी कि वो वन आवर, यानी कि उसका जो रोटेशन है थ्री सिक्सटी डिग्री हो जाएगा। कितना, थ्री सिक्सटी डिग्री। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो कि हमें क्वेश्चन में हेल्प करेंगे, तो इसको हमें अच्छे से नोट डाउन कर लेना है। ठीक है, यहाँ पे एंड की साइन लगा सकते हो आप। चलिए, तो आवर हैंड मिनट हैंड के द्वारा एक मिनट में कितने डिग्री का एंगल फॉर्म होगा ये हमने देख लिया। एक आवर में कितने डिग्री का एंगल फॉर्म होगा हमने आवर हैंड के लिए अलग और मिनट हैंड के लिए अलग अलग देख लिया। ठीक है, अब हम लोग नेक्स्ट देखेंगे। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग बात करेंगे कि hour hand and minute hand के बीच में जीरो डिग्री का एंगल कब फॉर्म होगा। ठीक है, तो देखते हैं इसको। देखिए hour hand and minute hand coincide. ठीक है, देखिए कोइंसाइड का क्या मतलब है, इसका क्या मतलब होता है ये ध्यान समझना है। ट्वेल्व, सिक्स, थ्री एंड नाइन। देखिए कोइंसाइड का मतलब ये है कि आवर हैंड जो है वो भी ट्वेल्व को पॉइंट कर रहा है एंड मिनट हैंड जो है वो भी ट्वेल्व को ही पॉइंट कर रहा है। ठीक है, मतलब एक ही लाइन में है और एक ही नंबर को पॉइंट कर रहा है, यानी कि एक दूसरे के ऊपर एग्जैक्टली। ठीक है, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, कोइंसाइड। ठीक है, अब देखिए इस तरह का सिचुएशन कितने आवर्स में कितनी बार आता है हम लोग उसको देखेंगे सबसे पहले। तो देखिए कोइंसाइड का जो सिचुएशन है वन आवर में सबसे पहले हम लोग बात करेंगे। In one hour They coincides how many times, तो ओनली वन टाइम। ठीक है, ईच आवर, प्रत्येक, प्रत्येक एक घंटे में ये जो है एक बार, अ, दोनों ही हैंड्स जो हैं क्लॉक के ये कोइंसाइड करते हैं। ठीक है, इसके बाद वन आवर में एक बार एंड ट्वेल्व आवर्स में, ट्वेल्व आवर में कितनी बार, तो केवल और केवल इलेवन टाइम्स, इलेवन टाइम्स जो है को कंसाइड करते हैं। ऐसा क्यों होता है, तो ध्यान समझिए, यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हम, मैं लिखने जा रहा हूँ। Between eleven and one, between eleven o'clock and one o'clock they coincide only one time. ठीक है, देखिए जब भी आप यदि घड़ी घर पे घड़ी को रोटेट करके आप देखोगे तो इलेवन ओ क्लॉक और वन ओ क्लॉक के बीच में केवल और केवल वो एक ही बार कोइंसाइड करेगा, और वो कितने किस टाइम पे, तो at only one time at twelve o'clock. ठीक है, बारह बजे केवल और केवल एक ही बार कोइंसाइड करेंगी, इसीलिए पूरे ट्वेल्व आवर में इलेवन टाइम्स ये कोइंसाइड करती हैं। ठीक है, अब यदि, अ, ट्वेल्व आवर्स में हो गया तो पूरे वन डे में हम बात कर लेते हैं, यानी कि ट्वेंटी फोर आवर्स में, ट्वेंटी फोर आवर्स में, ट्वेंटी फोर आवर्स में कितनी टाइम्स, ट्वेंटी टू टाइम्स। ठीक है, तो ये जो है इस पे क्वेश्चन, अ, इस पे बेस्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि इतने आवर्स में या इस टाइम से इस टाइम के बीच में आप ये बताइए कि how many times hour hand and minute hand coincides. तो इस तरह से हम लोग निकालेंगे। हमें बस इसमें मेन पॉइंट ये ध्यान रखना है कि ग्यारह से एक के बीच में ये केवल और केवल एक ही बार कंसाइड करती है, बाकी उसके अलावा हर आवर में एक बार कंसाइड करती है। ठीक है, यहाँ पे कंसाइड का एक और भी मीनिंग है, क्या है, angle made between hour hand and minute hand is zero degree. ठीक है, क्या जीरो डिग्री का एंगल, जीरो डिग्री का एंगल फॉर्म होगा hour hand and minute hand के बीच में। तो दूसरे तरीके से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। चलिए हम लोग नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। ये तो, अ, पॉइंट रहा कि, कि, अ, वन आवर में कितनी बार कंसाइड करते हैं। अब हम लोग देखेंगे कि वन आवर में कितनी बार एक दूसरे के ओपोजिट होती है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं।
Hour hand and minute hand के बीच में 180 डिग्री का एंगल कब फॉर्म होगा या फिर वो दोनों ही हैंड ऑपोजिट कब होंगे, ठीक है, उस सिचुएशन को हम लोग देखेंगे। तो देखिए, सबसे पहले ऑपोजिट होने का सिचुएशन क्या है कि यदि आवर हैंड जो है, यदि सिक्स को, एक एग्जांपल लेते हैं, सिक्स को पॉइंट कर रहा है, कर रहा है, तो जो मिनट हैंड है वो ट्वेल्व को पॉइंट करेगा, ठीक है, यानी कि ये दोनों ही ओपोजिट डायरेक्शन में पॉइंट करेंगे और बिल्कुल एक लाइन में होंगे, तो इन दोनों के बीच का जो एंगल बनता है ये 180 डिग्री बनता है। तो कई बार ऐसे भी पूछ लिया जाता है कि इतने टाइम ड्यूरेशन के अंदर, अ, दोनों hand, hand, hour hand and minute hand के बीच में 180 डिग्री का एंगल कितनी बार फॉर्म होगा, ठीक है। तो आइए, ये हमारा मीनिंग रहा। मैंने यहाँ पे क्या लिखा है, hour hand and minute hand are opposite once in every hour, ठीक है। तो देखिए कितनी, कितनी बार ऑपोजिट होते हैं, तो in one hour, in one hour they are opposite only one time, ठीक है। जो आवर हैंड और मिनट हैंड है एक घंटे में एक बार ऑपोजिट फेस करते हैं, ठीक है। इसके बाद हम लोग बात करेंगे कि ट्वेल्व आवर में कितनी बार, ट्वेल्व आवर्स में कितनी बार, तो ट्वेल्व आवर्स में केवल और केवल इलेवन टाइम्स, केवल और केवल इलेवन टाइम्स, ठीक है। एंड ट्वेंटी फोर आवर्स में कितनी बार, तो इसका ठीक डबल ट्वेंटी टू टाइम्स। अब यहाँ पे पॉइंट ये आता है कि जो hour hand and minute hand के बीच में ये 180 डिग्री का एंगल फॉर्म होता है, या फिर they are opposite only once in one hour, तो 12 आवर में 12 टाइम्स होना चाहिए। लेकिन आप ध्यान से देखोगे क्या, नीचे यहाँ पे 5 और 7 के बीच में, 5 और 7, 5 ओ क्लॉक एंड 7 ओ क्लॉक के बीच में जो hour hand and minute hand है ये केवल और केवल एक ही बार ओपोजिट होते हैं, और वो किस टाइम पे, तो सिक्स ओ क्लॉक पे, ठीक है। इसीलिए पूरे 12 आवर्स में वो 11 टाइम्स ही ओपोजिट होते हैं। इस पॉइंट को हम लोग नोट करके लिख लेते हैं यहाँ पे। देखिए, देखिए, they opposite only once between, between 5 o'clock and 7 o'clock.
at six o'clock. ठीक है, क्या है पाँच, देखिए they opposite only once between five o'clock and seven o'clock at, देखिए पाँच से सात बजे के बीच में केवल और केवल छः बजे ही एक ऐसा टाइम आता है जबकि वो दोनों ही एक दूसरे को अपोजिट फेस कर रहे होते हैं। ठीक है, तो ये अपोजिट का जो हमारा कॉन्सेप्ट था ये भी यहाँ पे कंप्लीट होता है। अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है कि hour hand and minute hand के बीच में 90 डिग्री का एंगल कब फॉर्म होता है या फिर वे लोग कब परपेंडिकुलर होते हैं। ठीक है, हम्म, देखिए hour hand and minute hand are perpendicular, are perpendicular, are perpendicular between twice in every hour, फिर एवरी आवर। ठीक है, प्रत्येक आवर में जो है, जो hour hand and minute hand are perpendicular की यदि बात करते हैं तो देखिए परपेंडिकुलर का क्या सिचुएशन होगा। यहाँ पे 12 है, यहाँ 3 है, यहाँ 9 है और यहाँ 6 है। ठीक है, देखिए सपोज कीजिए यहाँ पे 3 है, 3 को आवर हैंड पॉइंट कर रहा है और 12 को मिनट हैंड पॉइंट कर रहा है, तो इनके बीच में कितने डिग्री का एंगल है, 90 डिग्री का। तो इस तरह की सिचुएशन कितनी बार आएगी एक घंटे में या एक गिवन टाइम फ्रेम में, वो हमें यहाँ पे कैलकुलेट करके बताना होता है। चलिए देखते हैं। तो मैंने ये फर्स्ट पॉइंट लिखा है कि एवरी आवर मतलब प्रत्येक वन आवर में परपेंडिकुलर का जो सिचुएशन है वो दो बार आता है, राइट। तो सबसे पहले हम बात करेंगे in one hour both hands are perpendicular how many times? 2 times. ठीक है, अब हम लोग बात करेंगे 1 आवर का हो गया, हम लोग बात करेंगे 12 hours. Then in 12 hours, 12 hours में कितनी बार होगा, तो देखिए यहाँ पे 22 टाइम्स, 22 टाइम्स। देखिए अब यहाँ पे हमें एक चीज़ समझने की ज़रूरत है क्या, कि एक घंटे में जब दो बार, अ, जो है मिनट हैंड और आवर हैंड है परपेंडिकुलर हो रहा है तो 12 आवर्स में 22 टाइम्स तो नहीं होना चाहिए, 24 टाइम्स होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे एक पॉइंट है, सबसे पहले हम लोग ये लिख लेते हैं कि इन 24 आवर्स या फिर वन डे कितनी बार परपेंडिकुलर होगा, तो ये 22 का डबल 44 टाइम्स। अब हम लोग एक इंपॉर्टेंट नोट लिख लेते हैं सो that कि हमारा जो ये, अ, पॉइंट है ये यहाँ पे कवर हो जाएगा। परपेंडिकुलर का जो सिचुएशन है यहाँ पे 2 और 4, हियर 8 एंड 10। आपको ये ध्यान से समझना है परपेंडिकुलर होने का क्या सिचुएशन है। देखिए 2 से 4 बजे के बीच में केवल और केवल 2 से 4 बजे के बीच में केवल और केवल 3 टाइम ही जो आवर हैंड हैं और मिनट हैंड हैं वो परपेंडिकुलर होते हैं। ध्यान समझ लीजिए, बता रहा हूँ दोबारा से मैं, क्या है, 2 बजे से 4 बजे के बीच में 2 घंटे होते हैं तो उसमें 4 बार परपेंडिकुलर होना चाहिए, लेकिन ये केवल और केवल 3 टाइम्स ही परपेंडिकुलर शो करते हैं। ठीक है, इन द सेम वे इस साइड में एट ओ क्लॉक से नाइन टेन ओ क्लॉक के बीच में भी केवल और केवल 3 टाइम्स ही ये एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं, बाकी पूरे टाइम में सेम रहता है। ठीक है, बाकी पूरे टाइम में क्या होगा, 1 आवर में 2 टाइम्स वो परपेंडिकुलर होंगे। लेकिन ये जो दो सिचुएशंस हैं इनमें केवल और केवल थ्री आवर, थ्री टाइम्स ही परपेंडिकुलर होते हैं। तो इसीलिए 12 आवर्स में 24 होना चाहिए, लेकिन एक यहाँ से कम हो जाता है और एक यहाँ से, तो इसीलिए 2 कम हो जाते हैं, 22 टाइम्स ही केवल और केवल परपेंडिकुलर होते हैं। तो चलिए अब हम लोग इस पे बेस्ट जो है क्वेश्चन देखेंगे इस लेक्चर में। ठीक है, तो आइए यहाँ पे ले-, फर्स्ट लेक्चर का जो भी कॉन्सेप्ट है यहाँ पे कंप्लीट होता है। चलिए जल्दी से क्वेश्चन करते हैं। Question number 1, find the angle between, find the angle between minute hand and hour hand, minute hand and hour hand at 4 o'clock. चलिए देखते हैं आपसे क्या पूछा गया है कि angle between minute hand and hour hand at 4 o'clock. देखिए एक बार सबसे पहले हम लोग इमेजिन करके देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे 12 है, यहाँ 3 है, यहाँ 9 है, यहाँ 6 है, 3 के बाद 4 आता है, राइट। यहाँ पे भी आपको 2 गैप होते हैं। देखिए 4 ओ क्लॉक कब होगा, जब आवर हैंड 4 को पॉइंट कर रहा हो, कर रहा होगा और मिनट हैंड 12 को, राइट। यानी कि हमें ये जो एंगल फॉर्म हुआ है ये हमें बताना है। ठीक है, तो देखिए कैसे निकालेंगे।
Angle hour hand and minute hand is equal. अब देखिए इन दोनों के बीच में ये एंगल हमें निकालना है। अब देखिए आपको मैं क्या बताया था कि जो दो कंसेक्यूटिव नंबर जो होते हैं जैसे 1 से 2, इनके बीच में कितने डिग्री का एंगल फॉर्म होता है, 30 डिग्री का, राइट। तो ऐसे 1 से 2 के बीच में 30 डिग्री, पहले यहाँ 12 से स्टार्ट हुआ है ना, एक पॉइंट कहाँ पे है 12 पे, तो 12 से 1 के बीच में 30 डिग्री, देन 1 से 2 के बीच में 30 डिग्री, 2 से 3 के बीच में 30 डिग्री एंड 3 से 4 के बीच में भी 30 डिग्री। ऐसे कितने हो गए, 1 2 3 4, 4 पार्ट्स, राइट ना। 30 30 डिग्री के कितने, 4 पार्ट्स, यानी कि 30 डिग्री मल्टीप्लाइड बाई 4, ओके, ये कितना हो गया 120 डिग्री। यानी कि at 4 o'clock angle between minute hand and hour hand will be 120 degree, ठीक है। तो इस तरह से आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। इसके बाद हम लोग एक और क्वेश्चन देखते हैं। देखिए in 5 minutes the minute hand travel, the minute hand travel, option है आपके पास 6 degree, 6, 30, 20, 12, 6 degree, B 30 degree, C 20 degree and D 12 degree. देखिए आपसे क्या बोला गया है, 5 मिनट में, देखिए ये सर्कल है, ये क्लॉक है, 12, 1, 2 एंड 3, राइट। 5 मिनट, 5 मिनट का क्या मतलब है जी, देखिए मिनट हैंड अभी 12 को पॉइंट कर रही है, 12 से जब ये 1 को पॉइंट करने लगेगी तो यहाँ पे हमें 5 पार्ट्स होते हैं, तो ये 5 मिनट कवर हो जाएगा 12 से लेके 1 तक। यानी कि ये जो एंगल है ये कितने डिग्री का बनता है किसी भी हैंड के द्वारा, तो किसी भी हैंड के द्वारा ये जो 5 मिनट का जो टाइम है मिनट हैंड के द्वारा हम लोग देखेंगे तो 12 से 1 पे जब मिनट हैंड पॉइंट करेगा तो वो 5 मिनट कवर करेगा, राइट। यानी कि ये जो एंगल कितने डिग्री का बनता है दो कंसेक्यूटिव नंबर के बीच में, तो 30 डिग्री का, यानी कि यहाँ पे हमारा 30 डिग्री क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि मिनट हैंड है, मिनट हैंड जब 12 से 1 पे जाएगा तब जाके 5 मिनट कंप्लीट होंगे। तो इस तरह से कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके बाद एक क्वेश्चन और है जो कि आपसे ये पूछा जाता है कि कितनी बार जो है, अ, ओपोजिट हो गया या फिर कोइंसाइड किया, राइट। तो एक क्वेश्चन इस पे भी देख लेते हैं। Question number 3, how many times the hand of the clock The hand of the clock will be in opposite direction, will be in opposite direction, opposite direction in 2 days। ठीक है, आपसे पूछा गया है कि कित-, अ, दो दिनों में our, uh, how many times the hands of clock will be in opposite direction. देखिए इसमें जब भी बात किया जाता है तो केवल और केवल hour hand and minute hand की ही के बारे में ही आपसे बात किया जाता है अपोजिट सिचुएशन में, ठीक है, अपोजिट डायरेक्शन में। तो हम लोग अभी अभी इससे पहले कॉन्सेप्ट पढ़ चुके हैं, क्या है कि in one hour, in one hour एक घंटे में अपोजिट डायरेक्शन में है minute hand and hour hand कितनी बार होते हैं, ओनली वन टाइम, ठीक है, वन टाइम। ट्वेल्व आवर्स में कितनी बार, ट्वेल्व आवर्स में एलेवन टाइम्स, राइट। तो ट्वेंटी फोर आवर्स में, ट्वेंटी फोर आवर्स में ट्वेंटी टू टाइम्स, राइट ना। अब देखिए ट्वेंटी फोर आवर्स किसके बराबर होता है, वन डे के, है ना, वन डे के इक्वल होता है। तो टू डेज के लिए क्या करोगे आप, डबल, है ना, टू डेज मतलब ट्वेंटी फोर का डबल फोर्टी एट आवर्स में कितना, इसका डबल फोर्टी फोर टाइम्स। तो ये क्या हो जाएगा आपका आंसर आ जाएगा। जो भी टाइम फ्रेम दिया हो, इस तरह का क्वेश्चन यदि आपसे पूछा जाता है कि कितनी बार अपोजिट डायरेक्शन फेस करेंगे, तो इस तरह से ये आपका आंसर हो जाएगा। तो, अ, यहाँ पे जो भी कॉन्सेप्ट है इस लेक्चर में हम लोग इतना पढ़ चुके हैं। लेक्चर वन के लिए इतना तक ही हम लोग रहने देंगे। Thank you so much.